जय हिंद friends, let's get start the Hindu editorial analysis, जो कि आज फोर्टीन ऑफ अगस्त 2023 है। आज सारी डिटेलिंग यहाँ पे देखा जाएगा, जो भी डेली बैकग्राउंड डिटेल्स होगा वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। साथ ही साथ डेली करंट अफेयर्स, मैप की सारी बैकग्राउंड भी यहाँ पे दे दी जाती है और पीआईबी की डाटा एडिटोरियल यहाँ पे डिस्कशन होते ही हैं, downtoearth के भी डाटा यहाँ पे शेयर किए जाते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें जो भी इम्पोर्टेंट रिवर है भारत का वो कवर करने के बाद आपको वर्ल्ड का भी रिवर यहाँ पे कवर करा जाएगा। तो ये कंटिनेंट वाइज मैं कवर करूंगा, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको प्रोवाइड कर दी जाती है। तो ये सारी डिटेलिंग यहाँ पे अभी लेकर के आया हूँ। चलिए जल्दी से देख लेते हैं क्या आज का इम्पोर्टेंट एडिटोरियल है, कौन सा न्यूज़ चल रहा है, तो सारी डिटेलिंग यहाँ पे देखा जाएगा। तो रीबूटिंग कोर्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल निकल के आया है, इसी को हम लोग यहाँ पे देखेंगे, सारी डिटेलिंग इसकी यही चीजें देखनी है। तो क्या है ये रीबूट का क्या मतलब हुआ, पहले तो यही यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपको बता दें ऐसी कोई चीज जो पहले हुई है उसको पुनः यहाँ पे रिफॉर्म किया जा रहा है, उसको रीबूट किया जा रहा है, सेटअप किया जा रहा है, उसी को रीबूटिंग बोलते हैं। तो किस फील्ड में आखिर हो रहा है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो भी आपका यहाँ पे आईपीसी था, इंडियन पेनल कोड, सीआरपीसी था, criminal procedure code, Indian evidence act, इसका नाम बदल करके हिंदी में रखा गया है, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है आपको जानना। तो यहाँ पे क्या है, भारतीय न्याय संहिता रखा गया है, किसको रिप्लेस करके, इंडियन पेनल कोड को, और बीएनएसएस यानी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, जिसको हम लोग क्या बोलना है, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। तो ये नागरिक की सुरक्षा संहिता इसको रखा गया है। अब यहाँ पे तीसरा जो भारतीय साक्ष्य बिल, इंडियन एविडेंस एक्ट, ये नाम बदलकर हिंदी में रखने का जो प्रायोजन है वो क्या है, यही नहीं यहाँ पे क्लियर है। तो यही सारी चीजें यहाँ पे गवर्नमेंट जो लेकर के आई है। आपको इन्फॉर्मेशंस बता दें यहाँ पे कि ये सारी जो नाम है ना हिंदी में, ऐसा नहीं है कि ये पहले नहीं थे, हिंदी का ट्रांसलेशन तो था ही, यही यहाँ पे बोला जा रहा है, इसका उपयोग आप कर सकते थे, ऐसा नहीं है कि ऑफिशियल लैंग्वेज ट्रांसलेशन नहीं था, और सारे स्टेट अपने अपने भाषा में इसका ट्रांसलेशन भी कर सकते थे, ये यहाँ पे लॉ में मेंशन हुआ है। तो क्रिमिनल प्रोसीजर लॉ जो री इनेक्ट किया गया था 1973 के अंतर्गत आता है, ये चीज़ें याद रखिएगा। और इसको जो बात बोली जा रही है यहाँ पे सीआरपीसी की, ये पहले आर्चेक लॉ यानी अंग्रेजों के द्वारा लाया गया था और यहाँ पे री इनेक्ट किया गया 1973 में। क्या इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है? तो हिंदी नेम से यहाँ पे ला देने से क्या यह दर्शा रहा है? तो सीधे सीधे यही बोली जा रही है, यहाँ पे अंग्रेजी भाषा से दूर जाने का प्रयत्न हो रहा है सरकार का, और कहीं ना कहीं जो पहले की विचारधाराएं हैं उसमें चेंजेस लाने का प्रयास भी चल रहा है सरकार के द्वारा। तो यहाँ पे सारी चीजें यही निकल के आ रही हैं जो कि इम्पोर्टेंट हो जाता है। क्या यहाँ पे दूसरी चीजें बोल रही हैं? तो जो भी यहाँ पे संहिता वर्ड यूज हो रहा है कि ये इसका भी जांच अच्छे से होना चाहिए, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी अच्छे से इस पे, अ, चेक करे कि क्या ये सही सबवर्ड है कि नहीं, ये जो वर्ड है वो सही वर्ड इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं, ये भी एक, अ, इम्पोर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रहा है। तो वर्ड्स पे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकल के आ रहे हैं। यहाँ पे प्रश्न उठ रहा है कि इसका इस्तेमाल यूजेस की बात जो करी जा रही है वो सही प्रकार से है या नहीं, यही सारी क्वेश्चंस यहाँ पे निकल के आ रही है। जो भी चीज़ें अभी बदली गई हैं, जो नया लॉज लेके आया गया है, आईपीसी, सीआरपीसी, आईईए, इनमें जो बदलाव आया है वो देखेंगे अब कि क्या इंपॉर्टेंट बदलाव आया। तो सबसे पहले ये वर्ड्स डिलीशंस कर दी गई है, क्या सेडिशन जो कि देशद्रोह, तो इस प्रकार का ये तो वेलकम स्टेप होना चाहिए। साथ ही साथ और भी कई सारी चीजें हुई हैं उसको भी हम लोग देखेंगे। तो जो नए सेक्शंस 150 यहाँ पे डाले गए हैं, ये does not use over broad terms such as promoting disaffections against government, bringing into the hatred or contempt। तो ये सब चीजें डाली गई हैं। मतलब इसका क्या हुआ कि जो हेटरेड वर्ड है ना उसके ऊपर ज्यादा वर्क नहीं किया गया है, जो कंटेम्प्ट है उसके ऊपर वर्क नहीं किया गया है, सीधे सीधे यहाँ पे सेडिशंस को यहाँ पे हटाया गया। बाकी सारी चीजों में भी अभी भी लूप होल्स बचे हुए हैं। तो क्या यहाँ पे बातें बोली जा रही हैं, क्रिमिनलाइज यहाँ पे जो प्रमोट कर रहे हैं, जैसे कि उन्हीं को क्रिमिनलाइज किया जाएगा, जैसे कि जो प्रमोट कर रहे हैं अलगाववाद, सेपरेटिज्म, ये सब चीजें जो अलग विचारधाराएं रख रहे हैं, जैसे कि सेसिज्म का क्या नाम, अ, क्या मतलब होता है, तो ये इसका मतलब अपना जो कंट्री है इसके इससे अलग होना, सेसेशंस इसको दर्शाता है। सेपरेटिज्म इसको अलगाववादी वालों को बोलते हैं, जैसे कि जम्मू कश्मीर में भी चीज़ें चल रही हैं वो आप समझ सकते हैं। आर्मी अगर रिबेलियन करे तो भी इसमें यहाँ पे चीज़ें आती हैं। ये सारी चीज़ों पे फोकस किया गया है। या एक और चीज़ भी टारगेट करता है, जैसे कि सबवर्सिव एक्टिविटी और इंडेंजरिंग सॉवरेनिटी, तो जो देश की संप्रभुता, एकता, और भारत की अखंडता को अगर कोई भी यहाँ पे हार्म पहुंचाता हुआ नजर आएगा तो उसके लिए भी ये चीजें होंगी। लेकिन इसका ये ध्यान रखने की जरूरत है कि इसका मिसयूज नहीं होना चाहिए। इसका मिसयूज अगर होने लगेगा लॉ का, तब तो सही प्रकार से ये चीजें नहीं चल पाएंगी। तो ये भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क निकल के आ रहा है। मॉब लिंचिंग की क्या बातें बोली जा रही हैं यहाँ पे, तो जो मॉब लिंचिंग है, ऑर्गेनाइज क्राइम है, ये नए सेक्शंस ये कहीं ना कहीं ओमिशंस में नजर आए हैं, यानी इनको छोड़ दिया गया है। हेट स्पीच इसको छोड़ दिया गया है, तो इसमें कोई भी डिफाइनिंग पनिशमेंट भी नहीं चीजें डिस्कस करी गई हैं, आखिर ऐसा क्यों हुआ है। दूसरी चीजें, जो भी वीडियोग्राफी अब तो सीजर मैंडेटरी, कोई भी चीज़ अगर वीडियोग्राफी कोई कर रहा है कोई भी पब्लिक चीज़ों पे, जैसे कि आपका कोई ऑफिसर्स कार नहीं कर रहा है तो आप अगर वीडियोग्राफी कर रहे हैं तो ये एक वेलकम स्टेप है, लेकिन यहाँ पे उसमें भी कोई रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाते हुए नजर आ रहे हैं। और इसमें 120 दिन के अंदर ही आपको इस प्रकार की अथॉरिटी यहाँ पे सैंक्शंस करेगी और यहाँ पे उसका एक्शंस लेती हुई नजर आएगी। रिमांड प्रोविजन की बात करी जा रही है यहाँ पे क्या, तो ये जो भी परमिट करेगी पुलिस कस्टडी में, और ये 15 दिन की लिमिट भी प्रोवाइड करेगी। तो पुलिस कस्टडी 15 दिन की लिमिट प्रोवाइड कर रही है। और ये क्या, तो ये एक प्रकार का क्रिटिसिज्म बताया जा रहा है कहीं ना कहीं, जो नया लॉ है इसको क्रिटिकल स्क्रूटनी करने की जरूरत है, नाम लाने की जरूरत नहीं है। तो यही सारी चीजें बोली जा रही हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। चलिए अब जल्दी से देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है 2014 में ये पूछा गया है। तो क्या क्वेश्चंस कह रहा है, in the constitution of India promotion of international peace and security is included in the, तो ये किसमें है, ये यही यहाँ पे क्वेश्चंस कर रहा है जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहले में कह रहा है प्रिएम्बल में है, दूसरे में कह रहा है डायरेक्टिव प्रिंसिपल में है, तीसरे में कह रहा है मौलिक अधिकार में है, चौथे में कह रहा है नौवें शेड्यूल में मेंशन किया हुआ है। आप इसको एक बार टैकल करें, आपको बता दें अगर आप टैकल करेंगे तो ये प्रैक्टिस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगी। आप अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चंस आंसर की तो वो आपके लिए रामबाण सिद्ध होगी। अल्टीमेटली सिलेक्शंस यहीं से निकल के आएंगे क्योंकि प्रैक्टिस करने से ही प्रोसेसिंग फास्ट होती है जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा जो क्वेश्चन निकल के आ रहा है, what are the benefit of the implementing the integrated watershed development programme. तो यहाँ पे वाटर शेड डेवलपमेंट प्रोग्राम का क्या बेनिफिट है ये यहाँ पे पूछ रहा है। पहला, प्रिवेंट करेगा सॉइल जो निकल जाते हैं, रन ऑफ हो जाते हैं।
लिंकिंग करेगा country perennial river with seasonal river. तो पेरेनियल रिवर जो 24 महीने बहने वाली हैं, सीजनल रिवर जो बरसात में बस बहती हैं, उनको लिंक करेगा। रेन वाटर को इकट्ठा करेगा, हार्वेस्ट करेगा, ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करेगा। रीजनरेशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन, जो भी पेड़ पौधे हैं उसमें रीजनरेशन होगी। पहले में वन टू दे रहा है, दूसरे में टू थ्री फोर, तीसरे में वन थ्री फोर, चौथे में ऑल दिया हुआ है। कौन सा करेक्ट है आपको बताना है, यहाँ पे आंसर देना है। नेक्स्ट डे इसकी सारी की सारी डिटेलिंग आपको प्रोवाइड कर दूंगा मैं, चिंता नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं pibnews की तरफ, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो director of revenue intelligence DRI यहाँ पे चार लेपर्ड की स्किन्स को यहाँ पे पकड़ते हुए नजर आए। कहाँ पे? श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। तो ये इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं यहाँ पे एनिमल की ट्रैफिकिंग हो रही है, उसके स्किन का ट्रेड हो रहा है, बोन का ट्रेड हो रहा है, उसके नेल का ट्रेड हो रहा है। इस प्रकार की चीजें नहीं चलनी चाहिए, जो कि यहाँ पे चीजें देखने को मिली हैं। तो यहाँ पे डीआरआई एक्शन में आई है और अपने, अ, ड्यूटी को एग्जीक्यूट करती हुई नजर आई है। Union home minister, minister of cooperations जो भी हैं अमित शाह अटेंड किए हैं क्या? छठवां convocation of Indian Institute of Teacher Training. तो क्वेश्चंस ये भी आया है, ये है कहाँ? तो याद रखिएगा गांधीनगर गुजरात में ये है, ये भी क्वेश्चंस आया हुआ है। यहाँ पे चीफ गेस्ट के रूप में यहाँ पे पहुंचे हैं। विभाजन विभाजिका दिवस आज के दिन मनाया जाता है, जो कि रिसेंटली यहाँ पे लॉन्च किया गया था। तो चौदह अगस्त को एक दिन पहले यहाँ पे विभाजन विभाजिका दिवस, जब पाकिस्तान को आज़ाद किया गया चौदह अगस्त को, तो यहाँ पे विभाजन विभाजिका दिवस यहाँ पे मनाया जा रहा है। और भारत की बात करी जाए तो पंद्रह अगस्त का डेट हम लोगों ने चुना, जो कि चौदह अगस्त की रात को नेहरू जी ने स्पीच दिया और पंद्रह अगस्त को यहाँ पे भारत का आज़ाद हुआ। तो भारत का आज़ाद यहाँ पे होना सबके लिए सम्मान की बात है, सबके लिए गर्व की बात है। भारत एक नेशंस निकल के आया, अपनी चीज़ों से लोगों को इन्फ्लुएंस करता हुआ नजर आ रहा है। विभाजिका दिवस चौदह अगस्त को मनाया जाता है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नए एडिटोरियल की तरफ, वो देखेंगे ग्लेयरिंग ओमिशंस, यानी क्या यहाँ पे है चीजें जो छूट गई हैं, जो गलतियां हो गई हैं, वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पर देखेंगे। इसी को ओमिशंस बोलते हैं। ओमिशंस का मतलब कोई चीजें छोड़ देना, छूट जाना, उसको ओमिशंस हटा देना, ये सारी चीजें बोली जाती हैं। अब यहाँ पे गवर्नमेंट क्या प्रपोज किया है कि ये तीन मेंबर का सिलेक्शन पैनल रहेगा। कौन प्रपोज किया है? गवर्नमेंट। एक्चुअली जो आपको बात बोलूंगा एक जिस्ट समझ लीजिए, यहाँ पे अगर गवर्नमेंट है और यहाँ पे जुडिशरी है, तो इन्हीं में दोनों में वार्तालाप वार्तालाप चल रहा है क्या कि किस प्रकार से जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसकी बैकग्राउंड डिटेलिंग मैं दे दूंगा, चिंता करने की जरूरत आपको नहीं है। किस प्रकार से इसकी सिलेक्शन प्रोसीजर होगी, तो यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कह रहा है, हमारे तीन मेंबर रहेंगे, जैसे कि एग्जीक्यूटिव, इलेक्शंस कमीशंस यहाँ पे, तो इसके तीन मेंबर कौन-कौन रहेंगे। सबसे पहले यहाँ पे जो leader of the Lok Sabha, opposition of the Lok Sabha और एक कैबिनेट मेंबर जो कि अपॉइंट करेगा सेंटर। ये किसका डिमांड है? ये डिमांड है किसका? ये गवर्नमेंट का डिमांड है। वहीं पे अगर बात करी जाए जो जुडिशरी यहाँ पे बोल रहा है, तो यहाँ पे लोकसभा का रखिए और अपोजिशंस को रखिए और एक जुडिशरी मेंबर को रखिए, जैसे कि सीजेआई भी हो सकते हैं। ये चीजें डिमांड कर दी जुडिशरी ने। तो इसी को हटाने के लिए, जज को यहाँ से हटाने के लिए ये लोग राज्यसभा में क्या किए हैं, बिल लेकर के आए हैं। Prime minister, leader of the oppositions, यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, लीडर ऑफ द अपोजिशंस रहेंगे और एक इनके यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर रहेंगे। तो जो डिसीजन रहेगी अपॉइंटमेंट की, तीन लोगों की रहेगी, तो दो लोग तो सेंटर से ही हो जाते हैं। क्या कैबिनेट मिनिस्टर अगेंस्ट में जाएगा पीएम के बात के? तो यहाँ पे जो भी, अ, अपोजिशंस है उसकी वैल्यू क्या रह गई, यहाँ पे यही सबसे बड़ी क्वेश्चंस निकल के आई। तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो इसका जो रिलेवेंसी है, डेमोक्रेसी है, इसकी इंडिपेंडेंसी है, ये चीजें बनी हुई रहनी चाहिए जो कि इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच यहाँ पे बनाया गया था इसी सब चीज को लेकर के कि किस प्रकार से ये कमेटी अपनी चीजें देगी। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बात को नकारती हुई नजर आ रही है गवर्नमेंट। जबकि बात करी जाए, एक कमेटी है 1975 में justice Tarkunde committee, Dinesh Goswami committee 1990 में, दोनों कमेटी काफी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस बन सकता है। तो कोर्ट यहाँ पे क्या कहा था, तो ये ऑर्डर जो है ये तभी सही होगा जब पार्लियामेंट इस पे लॉ बनाएगा कॉन्स्टिट्यूशंस को लेकर के। तो यहाँ पे क्या चीजें बोली जा रही हैं, गवर्नमेंट रिटेन कर रहा है एग्जीक्यूटिव मेजोरिटी। तो सिंपल सी बात है, जो आपको तीन चीजें अभी समझाया ऊपर कि दो तो उन्हीं के मेंबर हो जाएंगे, अपोजिशंस एक रह के क्या करेगा, तो मेजोरिटी से तो सिलेक्शन प्रोसीजर अपने ही लेके आएंगे, जिसको मर्जी उसको अपॉइंटमेंट करेंगे। तो यहाँ पे क्या चीजें निकल रही हैं, सीजीआई का प्रेजेंस यहाँ पे जो आर्गुमेंट चल रहा है, ये चीजें कहीं ना कहीं ये दिखा रहा है क्या कि जुडिशियल स्क्रूटनी यहाँ पे सही प्रकार से होनी चाहिए और सही प्रकार से इसको एग्जीक्यूट करनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया आपको बताएं कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसलिए अपने इलेक्शंस को इसकी जिम्मेदारी होती है फ्री इलेक्शन कराए, फेयर इलेक्शंस कराए और कोई भी इसमें लूप होल्स भी ना हो। ये फ्री और फेयर इलेक्शंस के लिए इसकी जानी जाती है। इसका रोल बहुत ही अद्वितीय है। चलिए इलेक्शन कमीशन की बैकग्राउंड को समझ लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, हम सभी लोग जानते हैं, और इसको इसी चीज के लिए लाया गया था कि ये इलेक्शन इन द कंट्री को रेगुलेट करेगा। आर्टिकल 324 से लेकर के 329 तक ये इलेक्शंस कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में जिक्र किया गया है। पार्ट 15 के अंदर इसको मेंशन किया गया है जो कि इंपॉर्टेंट है। इसका तीन फंक्शन है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव कार्य करता है, एडवाइजरी भी कार्य करता है। अब जरूरत पड़ने पे जब इलेक्शंस की डिस्प्यूट हो जाती है तो यहाँ पे क्वासी जुडिशियल फंक्शन भी करता है। ये चीजें याद रखिएगा। किसका किसका इलेक्शंस कराता है, जो इसको सुपरिंटेंडेंस पावर दिया गया है, तो ये इलेक्शन ऑफ द पार्लियामेंट कराता है, जो भी एमपी होते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर जो भी एमएलए होते हैं, ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट का कराता है, वाइस प्रेसिडेंट का कराता है। ये सारे इलेक्शंस कराने का जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत दिया गया है। तो यहाँ पे जो बॉडी है एडमिनिस्टर करती है इलेक्शंस को, वो क्या किसको किसको, तो लोकसभा को, राज्यसभा को, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को, काउंसिल को। याद रखिएगा काउंसिल को भी करती है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो लोकसभा राज्यसभा करेगी तो स्टेट असेंबली और काउंसिल भी करेगी। सिंपल सिंपल यही चीजें याद रखिएगा। तो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट को जोड़ लीजिएगा। यहीं पे बात करी जा रही है 25 जनवरी को इसकी स्थापना करी गई है, जिसको वोटर्स डे भी मनाया जाता है। 1950 में इसकी स्थापना करी गई। ओरिजिनली यहाँ पे बात करी जा रही है तो पहले एक ही यहाँ पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, जो कि ministry of law and justice के अंतर्गत आता है आज भी। तो यहाँ पे दो एडिशनल कमिश्नर कब अपॉइंटमेंट किए गए, तो यहाँ पे 16 अक्टूबर 1989 को किए गए और जब 89 को जनरल इलेक्शंस यहाँ पे शुरुआत किया गया। लेकिन लंबे समय तक ये चीजें चली नहीं 16 अक्टूबर 89 वाली, और यहाँ पे 1 जनवरी 1990 को हटा दी जाती है। इलेक्शन कमीशन अमेंडमेंट एक्ट 1989 एडॉप्ट करता है 1 जनवरी 1919, और यहाँ पे क्या कर रहा है, इसको अमेंडमेंट करने के बाद यहाँ पे मल्टी मेंबर बॉडी बना देता है, यानी इसमें तीन मेंबर, एक यहाँ पे election commission, chief election commission और दो यहाँ पे इलेक्शन कमीशंस निकल के आते हैं।
टेन्योर की बात करी जाए, इनके समय काल की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे इनका जो समय काल है प्रिस्क्राइब नहीं किया गया है कि ये छः साल के लिए रहेंगे कि दो साल के लिए रहेंगे। ये कॉन्स्टिट्यूशंस में ओपनली मेंशन चीज़ें नहीं है, लेकिन 1991 इलेक्शन कमीशन एक्ट के अंतर्गत इनको छः साल और 65 ईयर जो भी पहले कंप्लीट हो जाएगा वो इनको दिया गया है। तो मान लीजिए ये मान लीजिए छः साल इनका टर्म है तो इनका एज है मान लीजिए 62 इयर्स और इनको छः साल करना है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये तीन ही साल तो सर्विस दे पाएंगे क्योंकि पैंसठ साल मैक्सिमम एज है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होइएगा। कैसे इसको इनको निकाला जा सकता है इस पद से, कॉन्स्टिट्यूशनल पद से कैसे इनको हटाया जा सकता है, उसका भी प्रोसीजर दिया गया है। तो संविधान इनको ये कह रहा है कि ठीक उसी प्रकार से निकाला जा सकता है जैसे जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। ये chief election commission of India के लिए है, याद रखिएगा, ये बात काफी क्लियर हो जाना चाहिए। तो रिजोल्यूशन जो पास होगा पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में वो टू थर्ड मेजोरिटी से होना चाहिए, लोकसभा और राज्यसभा दोनों में। यही दोनों ग्राउंड है, मिसबिहेवियर करेंगे और इनकैपेसिटी अयोग्य मान लिए जाएंगे तभी इनको निकाला जा सकता है। वहीं पे बात करी जाए इलेक्शन कमीशन, ये रिमूव किए जा सकते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। याद रखिएगा, अगर रिकमेंडेशन आएगा चीफ इलेक्शन कमीशन का, तो चीफ इलेक्शन कमीशन का रिकमेंडेशन आएगा तो यहाँ पे इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन को हटा दिया जाएगा जो मेंबर होंगे। Chief election commissioner never been impeach in India, अभी तक तो ऐसे कुछ हुए नहीं है जो कि आपको सारी डिटेलिंग यहाँ पे दे दिया। अब यहाँ पे क्या बातें बोली जा रही हैं, क्यों ये मुद्दा इतना हाईलाइट हो रहा है, वो सारी चीजें हम देखेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बातें यही हैं कि नॉन पार्टीजन और इंडिपेंडेंट ईसीआई ये साइन क्यू नॉन था, यानी इसका इसके पास ऐसी चीजें पावर दी गई थी कि रोबस्टनेस और इलेक्टोरल डेमोक्रेसी को सही प्रकार से चलाए। तो जो अपनी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसके पास पावर तो था ही ये, और पावर है भी कि अपनी चीजों को फ्री इलेक्शंस, फेयर इलेक्शंस, किसी पार्टी का समर्थन नहीं करे, इस प्रकार की न्यूट्रल होके आप एक्टिविटी करें, तो इस प्रकार की चीजें पावर दी गई थी। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यहाँ पे सेमिनल रोल यहाँ पे प्ले कर रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं अब आज के डेट में बात करी जा रही है तो ये इन्फ्लुएंस होते हुए नजर आ रहे हैं। क्यों? तो आपको बता दें यहाँ पे ये ग्रेटर पार्टिसिपेशन इलेक्टोरल में यहाँ पे इनकी जिम्मेदारी बनती है कि फ्री, फेयर और convenient nature of the process से इलेक्शन कराएं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे मिसगिविंग्स हैं, गलतियां हैं, जैसे कि 2019 का इलेक्शंस होने वाला था, आप लोगों को याद ही होगा यहाँ पे। तो इस समय क्या किए थे, अनाउंसमेंट किए थे कि इलेक्शंस को डिले किया जा रहा है महीने भर, और फरवरी से मार्च में यहाँ पे डिले हुआ हुआ। तो यहाँ पे क्या बातें चीज़ें बोली जा रही हैं, तो ये गवर्नमेंट को और ज़्यादा टाइम दिया कि अपने प्रोजेक्ट को इनोग्रेट करें, क्योंकि इनोग्रेशन सभी हो नहीं पाया था। तो ये कहीं ना कहीं पार्टी को फेवर करने वाले एक्शंस दिखे। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, ये आचार संहिता है। Model code of conduct unevenly implement किए गए, सब जगह एक जगह एक जैसे सिमिलर तरीके से सेम तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किए गए। तो यहाँ पे पार्टी को देख करके आचार संहिता लागू हो रहा है, तो ये भी एक बुरी बात है। देश में इस प्रकार का फ्री फेयर इलेक्शंस नहीं होगा, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इस प्रकार की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। वीडेम इंस्टीट्यूट कहाँ का है, याद ही रखिएगा, ये आपके स्वीडन का है, कई बार क्वेश्चंस पूछा है। तो वीडेम इंस्टीट्यूट ने कंपेयर किया है कि भारत में इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी आ रही है, ये कहीं ना कहीं खत्म होना चाहिए, हम लोगों को इस प्रकार की एक्टिविटी नहीं करनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखेंगे पाकिस्तान पॉलिटिकल रोलर कास्टर, आपको पता ही होगा पाकिस्तान में इमरान खान की गवर्नमेंट थी, थी बोल रहा हूँ, याद रखिएगा। तो पाकिस्तान में इमरान खान की गवर्नमेंट थी, जो कि यहाँ पर मिलिट्री की इतनी दबदबा है ना, मिलिट्री से इनका कॉन्फ्लिक्ट हो गया बहुत सारे चीज़ों पे, जिसके कारण मिलिट्री इनका सपोर्ट करना छोड़ दी। तो मिलिट्री सपोर्ट करना छोड़ दी तो इनको पावर से भी निकलना पड़ा, यानी हाथ धोना पड़ा। आज के डेट में तीन साल का इनको जेल हो गया है। तो पाकिस्तान की पॉलिटिकल चीज़ें डाल दिया हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग जानने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन बेसिक चीज़ें आपको काफ़ी अच्छे से पता होना चाहिए। तो ये बैकग्राउंड दिया मैं, तीन साल का इनको जेल दे दिया गया। आप थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ें ये देख लिया जाए कि इनको किस मुद्दे पे बना के जेल दिया गया। तो करप्शंस पे इनको जेल किया गया है। एक घड़ी दिया गया था यहाँ पे सऊदी अरेबिया के द्वारा, उसमें मक्का मदीना का पिक्चर था, लगभग 90 लाख के आसपास वो घड़ी की कीमत थी। तो उस घड़ी को इन्होंने किसी को सेल आउट किया, ऐसा इन पे करप्शंस का आधार लगाया गया है। नब्बे दिन के अंदर अब इलेक्शंस करवाने की बात चल रही है पाकिस्तान जैसी कंट्री में, यानी जल्दी से जल्दी, क्योंकि ये तो इलेक्शंस लड़ नहीं सकते क्योंकि तीन साल के लिए इनको जेल दिया गया है और पाँच साल के लिए इनको बैन कर दिया गया है। तो पाँच छः साल के लिए आप अगर किसी को बैन कर देंगे तो वो तो इलेक्शंस लड़ ही नहीं पाएगा। साथ ही साथ बात करी जा रही है, इतना तीव्र गति से इलेक्शंस कराने की बात चली जा रही है। नवाज शरीफ यहाँ पे बुलाए गए हैं लंदन से।
इस प्रकार की चीज़ें चल रही हैं। तो पॉलिटिक्स में जो बैन सिस्टम है, कहीं ना कहीं इनकी इतनी फेम और पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी, जिसके कारण इमरान खान की पॉलिटिकल पार्टी यहाँ पे, जिसका नाम तारीख इंसाफ है, तो पाकिस्तान तारीख इंसाफ पार्टी को यहाँ पे एकदम डेसीमेट कर दिया गया है, नीचे कर दिया गया है। पॉलिटिकल पार्टी की बात करी जाए तो अभी भी इसके समर्थन बहुत ज़्यादा हैं, समर्थक बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन फिर भी लोगों की आवाज़ को दबा दिया जा रहा है। इमरान खान के जो भी पार्टी के मेंबर थे उनको छोड़कर न्यूट्रल होते हुए नजर आए कई लोग। यहाँ पे ये भी किए कि पार्टी यानी पॉलिटिक्स से ही हाथ त्याग दिए, क्योंकि उनको ह्यूमिलिएशंस का शिकार होना पड़ रहा है, बहुत सारे थ्रेट भी हो रहे हैं। तो इस प्रकार के खान को, मतलब इमरान खान को अब क्या किया गया यहाँ पे, उनको जेल टर्म दे दिया गया है। और जो कई सारे ऐसे भी लोग हैं कि कप्तान के कमांड्स पे यहाँ पे चीज़ें चल रही हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो पार्टी को छोड़ के निकल गए हैं, न्यूट्रल हो गए या फिर पॉलिटिक्स के हाथ साफ कर लिए हैं, मतलब पॉलिटिक्स ही छोड़ दिए हैं। क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें निकल रही हैं? तो ये जो चीज़ें निकल रही हैं वो कहीं ना कहीं वोट फॉर द लीडर, ये चीज़ें कैसे होगी? अगर तारीख़ पाकिस्तान की जो पार्टी है, ये आपके तारीख़ इंसाफ पाकिस्तान की जो पार्टी है, ये अगर इसके जो चाहने वाले होंगे वहाँ पे सिटीजन्स पाकिस्तान में, उसको वोट करना चाहेंगे तो कैसे करेंगे? ये तो लड़ ही नहीं पाएगी। दूसरी चीज़ें क्या बातें बोली जा रही हैं, तो जो खान की पॉलिटिक्स है यहाँ पे, तो ये निकल के आते हैं पंजाब, इनकी पार्टी निकल के आती है पंजाब खैबर पाख्तूनख्वा प्रोविंस, इस प्रोविंस से निकल के आते हैं। यहाँ पे मिलिट्री से इनका बना नहीं, तो कहा जा रहा है जब तक मिलिट्री का समर्थन किए, हाँ में हाँ मिलाएं, तब तक मिलिट्री इनका सपोर्ट करी। जब ये सीधे डिस्क्रेडिट करने लगे मिलिट्री को, यानी मिलिट्री के अगेंस्ट में कई सारी चीज़ें आके ये बोलें जहाँ पे ये गलत इनको लगा, तो यहाँ पे मिलिट्री इनका सीधे सीधे खटिया खड़ा बिस्तरा गोल करती हुई नजर आई। तो मीडिया में इनको जाने से भी रोक दिया गया, बैन कर दिया गया, कई सारे सोशल मीडिया और अटेंड ये नहीं कर पाए, इन सब मुद्दों पे इनको रोक दिया गया, क्योंकि जाकर के ये मीडिया में सीधे सीधे बोल दे देते हैं, ये चीज़ें याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या चीज़ें इनको इनको सीधे बैन किया गया और इनको गिल्टी और डिसऑनेस्टी के रूप में यहाँ पे जेल टर्म भी प्रोवाइड करी गई है। तो ये सारी चीज़ें हैं। साथ ही साथ नवाज शरीफ को यहाँ पे लंदन से बुला दिया गया है, जिनको बैन किया गया था और जेल भी किया गया था, तो भाग के जेल बचने के लिए लंदन पहुंच गए थे, याद ही याद ही होगा आप लोगों को। और ये यहाँ पे इलेक्टोरल प्रोसेस यहाँ पे क्या हुआ, पुनः कंटिन्यू होगा, नब्बे दिन के अंदर क्या हो जाएगा इलेक्शंस। देखने योग्य बातें हैं कि जो भी पाकिस्तान की पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, सिस्टम है, वो किस प्रकार से यहाँ पे चल रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बात करी जा रही है क्या कि आपके पड़ोसी राज्य में, नेबरिंग स्टेट में जो यहाँ पे क्या बातें बोली जा रही हैं कि यहाँ पे किस प्रकार से सिटीजन्स के राइट्स का ध्यान दिया जा रहा है, यहाँ पे जुडिशरी किस प्रकार से क्वेश्चंस कर रही है गवर्नमेंट पे, गवर्नमेंट किस प्रकार से यहाँ पे टोटलिटेरियन की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है, यानी लोगों के राइट्स का ध्यान बिल्कुल भी रखा नहीं जा रहा है। तो यही सारी चीज़ें थी जो आपको मुझे बतानी थी। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हो गई होंगी जो भी आपको यहाँ पे मैं डिटेल दिया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे दलित क्रिश्चियंस, इस चीज़ को लेकर के काफ़ी इश्यू निकल के आ रहा है। अभी रिसेंटली क्या चीज़ें निकल के आई हैं, तो यूनियन गवर्नमेंट एक कमीशंस बैठा दी है कि किस प्रकार से फॉर्मर चीफ जस्टिस, यहाँ पे इस, अ, कमीशंस के कौ-, कौन हेड करेगा, तो former chief justice of India K G Balakrishnan ये देखेंगे कि जो ग्रांट दिया जा रहा है शेड्यूल कास्ट स्टेटस किसको, दलित क्रिश्चियन को रिसेंटली किसके द्वारा, तमिलनाडु असेंबली के द्वारा, जो कि अमेंड किया गया था 1950 का प्रेसिडेंशियल एससी ऑर्डर, इसको ये अमेंड किए हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। कई सारे चीज़ें तमिलनाडु की यहाँ पे बहुत विचित्र हैं, जैसे कि नाइन्थ शेड्यूल में इसके कुछ चीज़ें ऐसी डल गई जिसको ये अमेंड करेंगे तो आप इसमें कुछ बोल नहीं सकते, तो ये इनके ऊपर है। 24 अप्रैल 1973 के आसपास के बाद की चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं, इससे पहले नहीं। केशवानंद भारती केस जो आया था उसके बाद से ये चीज़ें हो सकती हैं, जो भी चीज़ें अमेंड की हैं, लेकिन उससे पहले वाली चीज़ों पे हस्तक्षेप नहीं कर सकते, ऐसी विपदाएं हैं। अच्छा, तमिलनाडु भी यहाँ पे लगभग 60% प्लस 69% के आसपास रिजर्वेशंस प्रोवाइड करता है, एक सिंगल स्टेट ऐसा स्टेट है। तो राजनाथ मिश्रा कमीशंस भी 2007 में यहाँ पे रिकमेंड करी थी, परमिट करी थी दलित को कि converted to Christianity to avail reservations benefit under Supreme Court quota. तो ये भी चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। देश पांडे और बप-, बपना 2008 में अपॉइंट किए नेशनल कमीशन माइनॉरिटी, ये भी स्टेट किए हैं कि कोई भी ऐसी कंपेलिंग एविडेंस नहीं है कि डिनाई किया जाए एससी स्टेटस, इस प्रकार की चीज़ें तो निकल के आई हैं। भीमराव अंबेडकर यहाँ पे क्या बातें बोले गए हैं, तो अनटचेबल्स जो हैं यहाँ पे हिंदुइज्म में यहाँ पे उनको एक हॉरर तरीके से देखा गया है, इसलिए इस हॉरर से निकलने की जरूरत है। अनटचेबल की बातें बोल रहे हैं, तो क्या हॉरर से निकलिए और कहीं ना कहीं इनको राइट्स प्रदान करिए, ये बातें बोल रहे हैं भीमराव अंबेडकर जी। बहुत सारी चीज़ों में इनको ऑपरेशंस का शिकार होना पड़ा, जैसे कि discriminations, race, gender, sexuality, ability, इन सब चीज़ों में लेकर के इनको आइसोलेशंस में भी रखा गया। तो यहाँ पे क्या चीज़ें निकल के आ रही हैं, यहाँ पे जस्टिस होनी चाहिए। अब यहाँ पे कमीशंस देखेगी, ये कमीशंस याद रखिएगा जो इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो बालकृष्ण कमेटी यहाँ पे बनाई गई है तमिलनाडु के एससी स्टेटस को देखने के लिए, जो कि इम्पोर्टेंट हो जाती है।
जुडिशियल डाटा कुछ निकाल के देंगे, नया न्यूज़ निकल के आ रहा है यहाँ पे क्या कि भारत में जो भी बेल अपील होती है उसका बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या हो रहा है, तो बेल अपील पे सुनवाई ही नहीं हो रही है। क्यों? तो वही चीज़ें निकल के आ रही हैं कि किन किन स्टेटों में इस प्रकार की चीज़ें निकल के आ रही हैं। हाई कोर्ट का डैशबोर्ड है जिसे दक्ष बोलते हैं। रिसेंटली ये चीज़ें याद रखिएगा, हाई कोर्ट का डैशबोर्ड का मतलब जो भी केसेस चलेंगे वहाँ पे सब चीज़ें दिखाएगा किसमें, दक्ष बोर्ड में। ये चीज़ें रिसेंटली आई हैं, इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो ये चीज़ें क्या निकल के आई हैं कि क्या बेल अपील हुआ है, 3.2 लाख से लेकर के 3.5 लाख ईच ईयर यहाँ पे जो 2020 में 4 लाख यहाँ पे, यहाँ पे उसके बाद अपील हुई है। लेकिन ये जो बेल का आउटकम है यहाँ पे 80% of the cases underlying offence in 77%, इन सब चीज़ों में मिल ही नहीं पा रहा। अब एक इंपॉर्टेंट डाटा देख लेंगे, जो केस पॉइंट है उसको सारी detailing Daksh high court data portal पे ये सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। तो क्या कह रहा है यहाँ पे, फ्रेश बेल एप्लीकेशन 4.5 लाख हैं, लेकिन यहाँ पे पेंडिंग बेल एप्लीकेशंस 1.24 लाख हैं। अब देखिए 20-21 में कैसे ये चीज़ें एक्सकलेट कर रही हैं, कैसे बढ़ रही हैं। बेल एप्लीकेशन हाई कोर्ट में जो फाइल किए गए हैं, टोटल यहाँ पे कैश लोड बिटवीन जुलाई 2021 से लेके जून 2022 तक यहाँ पे चीज़ें हैं। तो सबसे ज़्यादा झारखंड में, पटना में, मध्य प्रदेश में, गुवाहाटी में। तो झारखंड, पटना, एमपी और गुवाहाटी, इन सब चीज़ों में है, इन स्टेटों में है। यहाँ पे बात करी जा रही है कि जो मीडियम डेज है, जैसे कि disposal of regular bail cases various high court, तो जम्मू कश्मीर में 156 दिन के अंदर डिस्पोजल हो रहा है केस की सुनवाई, और यहाँ पे उड़ीसा यहाँ पे 61, बॉम्बे 56, ये सब डेज लेती हुई नजर आ रही हैं। ये परसेंटेज में है कुछ ऐसे चीजें जो यहाँ पे केसेस को दर्शा रहा है। तो क्या चीजें हैं यहाँ पे, राजस्थान, केरला, सिक्किम, गुवाहाटी और बॉम्बे, इस प्रकार की केसेस निकल के आ रहे हैं। आशा करते हैं जो आपको यहाँ पे बताया वो क्लियर हो गई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं न्यूज और फैक्ट्स की तरफ, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ की कंपनी है? तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की ये कंपनी है। यहाँ पे भारत में Maya Ubuntu based OS build locally, यानी जो माया है एक प्रकार से ये ऑपरेटिंग सिस्टम के रूप में भारत में कार्य करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि ये इंडिजिनसली बिल्ट है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लेके क्या आ रहा है, तो डिफेंस मिनिस्ट्री इस कंप्यूटर में अपने माया ऑपरेटिंग सिस्टम को, जिस प्रकार से माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम को हर कंप्यूटर में डाला गया है उस पर ऊपर कार्य करता है सब सब कोई। उसी प्रकार से माया को भी डिफेंस मिनिस्ट्री कंप्यूटर में अपने डालेगी। खास बात यह है नेवी आ, नेवी इसमें कुछ बोली नहीं है अभी तक, लेकिन आर्मी एयरफोर्स इस पे अपना इवेल्युएटिंग कर रही है किस प्रकार से इसको लेकर के आए। Seven people twenty three day day old baby girl जो तेईस दिन की थी यहाँ पे मारी गई बेचारी, और ये रशियंस और यूक्रेन के युद्ध के शिकार बनते हुए नजर आए। तो रशिया यूक्रेन का युद्ध जो है 500 दिन प्लस हो गया है, लेकिन यहाँ पे शांति बिल्कुल भी नहीं बन पाई है। चाइना ताइवान में इश्यू निकल के आता है, two China policy one China policy, जिसके अंतर्गत यहाँ पे इश्यू क्रिएट होता रहता है। तो ताइवान के वाइस प्रेसिडेंट जिनका नाम विलियम लाई है, यूनाइटेड स्टेट की विजिट पे गए हैं। जैसे ही विजिट गए हैं वैसे ही चाइना को मिर्ची लग गई है। सुप्रीम कोर्ट प्रपोज किया है यहाँ पे क्या कि परमानेंट सिक्योरिटी यूनिट प्रोवाइड करिए सभी कोर्ट में, क्योंकि ये जरूरी हो गया है। देखिए सेफ्टी सिक्योरिटी वहाँ पे भी इंपॉर्टेंट हो गई है। सतलज जल विद्युत जो कि इंपॉर्टेंट हो जाती है यहाँ पे, सतलज जल विद्युत निगम, North Eastern Electric Power Corporation Limited और नेशनल हाइड्रो पावर कॉरपोरेशंस, ये जो है पब्लिक सेक्टर यूनिट है, यानी गवर्नमेंटल यूनिट है, इनको अब अलॉट किया गया है। प्राइवेट सेक्टर अरुणाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे हाथ डालता हुआ नजर आ रहा है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो यहाँ पे निकल के आ रही है। तो वो जहाँ बेनिफिट मिलेगा वहीं जाएंगे प्राइवेट प्लेयर, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट इनको अलॉट करती हुई नजर आ रही है। तो याद रखिएगा सतलज को, नॉर्थ ईस्ट को और नेशनल हाइड्रो पावर कॉरपोरेशंस को प्रोवाइड करी गई है। इंडिया चाइना यहाँ पे 19वें round of corps commander talk यहाँ पे रखेंगे और ये चिसूल में, चुसूल में होगा। तो याद रखिएगा चुसूल में होगा जो कि ईस्टर्न लद्दाख में पड़ता है। अब लद्दाख को लेकर के कुछ चीजें निकल के आती हैं तो वो भी सारी चीजें देखेंगे हम। ये देखिए यहाँ पे ये देपसांगला पास है एक यहाँ पे इस रीजन पे, और ये अक्साई चीन है। इन रीजन पे काफी कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है। चाइना प्लस इंडिया की आर्मी आपस में टसल करती हुई नजर आ रही है। हमारा ये रीजन है, लेकिन ये नाइनटीन, अ, 1962 में चाइना से वार होता है। उस समय हम वार के लिए बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं थे। नेहरू जी मिलिट्री पे उतने फोकस नहीं किए थे, क्योंकि हम लोग पीस प्रोसेस को ज़्यादा तवज्जो दे रहे थे और इस प्रकार की कोई एक्शन एक्टिविटी, नए नए भारत जन्मी थी तो कोई एक्शन एक्टिविटी पे हम लोग चीज़ें नहीं कर रहे थे। और चीनी इंडियन भाई भाई का नारा भी बहुत सारा लग रहा था, लेकिन चाइना का कार्य ही है दूसरे को धोखा देना और जब कमजोरी में हो तुरंत तभी अटैक करना। तो यहाँ पे क्या चीजें मैं बोल रहा हूँ, क्या दिखा रहा हूँ और क्यों दिखा रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कौन सी टेरिटरी इंडियन के साथ डिस्प्यूट है ये तो आपको समझना पड़ेगा ही, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे क्या चीजें बोल रही हैं, तो जो कश्मीर है यहाँ पे, ये कश्मीर आपको एलओसी, ये चीजें आती हैं बाउंड्री, यानी ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है। दूसरी चीजें एरिया कुछ पाकिस्तान चाइना को दे दिया है यहाँ पे, याद रखिएगा। और तीसरी चीजें इंपॉर्टेंट, जो अक्साई चीन है जिसे हम ये पार्ट बोल रहे हैं, ये अपना पार्ट है इंडिया का, यहाँ पे ये कैप्चर किया हुआ है। इसी जगह को लेकर के यहाँ पे गलवान वैली, इन सब वैली में टसल्स होता हुआ नजर आता है, जो कि इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। नुब्रा वैली यहाँ पे है, याद रखिएगा। नुब्रा वैली अब कहाँ पड़ता है, ये आपके लद्दाख में पड़ता है, याद रखिएगा, क्योंकि लद्दाख का ये मैप हो चुका है अभी। दो पाँच अगस्त 2019 को यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, बाइफर्केशंस भी हो जाता है प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से। ताइवान की बात आई तो वहां पे भी मैप देखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये आपका ताइवान स्टेट, ये आपका चाइना, ये आपका साउथ चाइना सी। तो यहाँ पे याद रखिएगा South China Sea, Taiwan state, East China Sea और यहाँ पे फिलीपींस सी, ये आपका पैसिफिक ओशियन। ये आपका हो गया ताइवान, जो ताइवान के लीडर अभी विलियम ली कहाँ पे पहुंचे हैं, यूएसए पहुंचे हैं। तो किसको चीड़ लग गया है, चाइना को चीड़ लग गया है। चाइना हमेशा कहता है वन चाइना पॉलिसी है। यहाँ पे क्या कि ये जो चीजें हैं, ताइवान कोई दूसरा कंट्री नहीं है बल्कि चाइना ही उसको मानता है, इसकी सॉवरेंटी को मानता ही नहीं है। और यूएसए यहाँ पे क्या कर रहा है, इसकी सॉवरेंटी को पहचान दिए हुए है। असल में बात करी जाए तो चाइना यही लोग हैं, यही रियल चाइनीज पीपुल हैं, क्योंकि इनकी ट्रेडिशंस कल्चर ही चाइनीज तरीके से मेंशन है और यही एंशिएंट चाइना है। बाद में इनको अपना मेन लैंड छोड़ करके यहाँ पर आकर के बसना पड़ जाता है। ये बहुत history वाली कहानी है जो आपको मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं चाइना के मिनिस्टर कंबोडिया, यहाँ पे न्यू पीएम जो बने थे कंबोडिया में, तो इनके पिताजी अब आ, यहाँ पे पिताजी अपना सत्ता छोड़े तो बच्चे को यहाँ पे अपने बड़े बेटे को सत्ता देते हुए नजर आ रहा है। तो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी याद रखिएगा, और ये कंबोडिया विजिट किए हैं। तो कंबोडिया में ये टेम्पल है, क्या कौन सा टेम्पल है, मेरा क्वेश्चन ये है। सबसे बड़ा टेम्पल यहीं पे है जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। रामायणा और महाभारता के रिजेम्बलेंस भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं, इंडियन कल्चर देखने को यहाँ पे मिलते हैं। तो याद रखिएगा इस टेम्पल का जो आपको चीजें मैं बता रहा हूं। तो यहाँ पे क्या चीजें निकल के आ रही हैं, यहाँ पे कंबोडिया में गए हैं, देखते हैं क्या मीटिंग निकल के आती है, वो सारी चीजें आपको देखी जाएगी। यूएस ईरान में यहाँ पे हॉस्टेज की डील हो गई है, शॉपिंग स्वैपिंग हो रही है, लेकिन क्या ये सक्सेसफुल होगा, क्या ये फाइनली अपने मुकाम तक पहुंच पाएगा, सफल हो पाएगा? तो मटेरियलाइज का मतलब होता है सक्सेस, याद रखिएगा। तो क्या ये सक्सेस हो पाएगा? 10 अगस्त को ईरान और यूएसए में डील होता है कि आप हमारे ऊपर, यानी यूएसए ने क्या किया है, ईरान के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए हैं, जिसके कारण इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस नहीं हो पा रहे हैं। तो यही बोल रहा है आप हमें हमारे ऊपर इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस हटाइए, जो कि छः से सात बिलियन पैसे हमारे डॉलर फ्रीज कर दिए हैं साउथ कोरिया में, हम ले ही नहीं पा रहे हैं। तो सैंक्शंस को हटाएंगे आप तब तो हम पैसे ले पाएंगे, और जब आप सैंक्शन हटाएंगे तो हम आपके लोगों को छोड़ेंगे। तो यहाँ पे जो जेल में डाला हुआ था ईरान पहले, वहां से अब क्या किया है, हाउस अरेस्ट कर दिया है। यानी यूएस के जो प्रिजन है, यूएस के जो सिटीजन्स हैं, ईरानियन अमेरिकन सिटीजन्स, वो अब हाउस अरेस्ट हो गए हैं। तो यहाँ पे यूएसए ये बोल रहा है ये हमारा पहला स्टेप है, अभी अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है, ये हमारी छोटी सी सफलता है, देखते हैं किस प्रकार से डील होती है। अच्छा, जो मीडिएटर बना इन दो लोगों में वो कौन-कौन बना, ये भी क्वेश्चंस बन सकता है क्योंकि डील तो हो रही है। तो कतार, ओमान यहाँ पे मेडिटेयर, मेडि-, मीडिएटर का काम करते हुए नजर आए हैं। नॉर्थ चाइना लैंडस्लिप डेथ यहाँ पे 21 लोगों की पहुंच चुकी है। बहुत ही हिस्टोरिक यहाँ पे बाढ़ निकल के आई है, यहाँ पे रोड गाड़ी सब कुछ डूबता हुआ नजर आया है। तो यहाँ पे हिस्टोरिक रेनफॉल डेडली फ्लड यहाँ पे आए हुए हैं। अभी रिसेंटली डॉक्सुरू, डॉक्सुरी यहाँ पे, अ, टाइफून, चाइना में टाइफून, फिलिपीन में टाइफून बोला जाता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे, और यही चीजें इंडिया में साइक्लोन बोली जाती है। तो यहाँ पे डॉक्सुरी चा-, अ, आया था और फ्लड लेके आया, कई सारे लोगों का, अ, कैजुअलिटी और प्रॉपर्टी लॉस भी हुआ। ये जो गैंग आपको वेल्सिनारो को यहाँ पे मारी थी उसको पकड़ा लिया गया है यहाँ पे, और यहाँ पे सिक्योरिटी प्रिजन में इक्वाडोर में डाला गया है। तो जो कि इम्पोर्टेंट हो जाता है सारी की सारी चीजें आपको जानना, याद रखिएगा। ये पर्सनालिटी अब इनकी अच्छी से क्वेश्चनिंग होगी इक्वाडोर के लैंग्वेज में। किंग, ये पर्सनालिटी इनकी बैटिंग देख करके दिल खुश हो गया, मिजाज हल्का हो गया। आपको बता दें इतनी अच्छी बैटिंग कोई कैसे कर सकता है, कितना अच्छा तरीके से इन्होंने अपने चीजों को डील किया। सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे स्पोर्ट्स की स्पिरिट होनी चाहिए किसी भी चीज के फील्ड में, क्योंकि स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज है यहाँ पे किसी चीज को आपको इतने, अ, हॉरिफिक तरीके से, इतने उग्र स्वभाव से नहीं लेना चाहिए। तो यहाँ पे इनका जो परफॉर्मेंस निकल के आया इंडिया से तो काफी बेटर परफॉर्मेंस निकल के आया, और यहाँ पे ये सीरीज 2-3 से जीतते हुए नजर आए। तो याद रखिएगा वेस्ट इंडीज की जो सीरीज थी 2020 वाली वो वेस्ट इंडीज जीत चुकी है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीजें निकल के आ रही है। यहाँ पे लोपेज माउंटेन, यहाँ पे लोपेज माउंटेन कहाँ पे है, तो आपके बारीलोचा अर्जेंटीना, बारीलोचा अर्जेंटीना की पूरी डिटेल भी दूंगा। यहाँ पे क्या ये चीजें हैं, क्या दर्शा रही हैं ये, तो ये कुछ भी नहीं, ये आपका कॉमेट है जो दर्शा रही हैं, यानी स्विफ्ट टटल कॉमेट है जो रॉक डेब्रिस यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं।
अर्जेंटीना में इस प्रकार का इलेक्ट्रिक जो लाइटनिंग है, बिजली और इस प्रकार का कॉमेट ये देखने को मिलता रहता है, कोई नई बात नहीं है। तो यहाँ पे कहाँ पे है अर्जेंटीना? तो ये आपका अर्जेंटीना है, इसकी कैपिटल ब्यूनो एरिस, और किससे किससे ये अपना बॉर्डर टच करता है? तो यूरुग्वे हो गया, ब्राजील हो गया, पराग्वे हो गया, बोलीविया हो गया, चिले, इधर पैसिफिक ओशियन, इधर अटलांटिक ओशियंस, ये आपका अंटार्कटिक ओशियन। याद रखिएगा बैरीलोची की जगह कहाँ पे है? तो यहाँ पे ये बैरीलोची है जो कि इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसी जोन की हम बात कर रहे हैं जहाँ पे यहाँ पे कॉमेट देखने को मिला हुआ है। कॉमेट क्या है? जो भी आसमान से रॉक्स, जो भी आसमान में यानी गैलेक्सीज में जो भी रॉक्स मटेरियल घूमते रहते हैं, उसके टुकड़े जब ऐसे रोटेट करते हुए पृथ्वी के नज़दीक आते हैं, यानी पृथ्वी की एटमॉस्फेयर में घुसते हैं, तो यहाँ पे ये चीज़ें निकल के आती हैं। वही सारी चीज़ें यहाँ पे दर्शाई जा रही हैं। अब यहाँ पे देखा जाएगा क्या इंपॉर्टेंट रिवर है एक, जो मैं हर बार रिवर कवर करता हूँ। आज तीस्ता रिवर की बारी है। 414 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद ये चीज़ें ट्रेवल होती हैं वेस्ट बंगाल में, उसके बाद बांग्लादेश में। तो सिक्किम से निकल करके बांग्लादेश तक की दूरी को कवर करता हुआ नजर आता है। और कहाँ से राइज होती है? तो पहुनरी से माउंटेन है, वहां से राइज होती है। बांग्लादेश में ये पहुंचती है और ब्रह्मपुत्रा में जा करके मिल जाती है। ब्रह्मपुत्रा का माउथ कहाँ पे है? तो यहाँ पे इसका बे ऑफ बंगाल में है, आकर के मिल जाती है। इस रिवर का माउथ तीस्ता का कहाँ पे है? तो ब्रह्मपुत्रा। माउथ का मतलब यही हुआ कहाँ जाकर के मिल रही है, किसमें मिल जा रही है, और सोर्स का मतलब वो यही हुआ ओरिजिन कहाँ से हो रहा है। तो ये river finally bay of Bengal में जाकर के मिल जाती है, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा में मिलने के बाद ब्रह्मपुत्रा बे ऑफ बंगाल में जाकर के मिल जाती है। लेफ्ट ट्रिब्यूटरी कौन कौन है? तो Rangpo river, Lachung river, Ranikonda, Relli river, Talung river, ये सब इंपॉर्टेंट रिवर है। लाचुंगला, चालूला, ये सारे रिवर इंपॉर्टेंट है। राइट ट्रिब्यूटरी की बात करी जाए तो Rangit river, Kanaka river, Rangyang Chou, Rangchou river. Source की बात करी जाए तो तीस्ता कांगते ग्लेशियर याद रखिएगा, ये west of Panhuri, Zemu glacier, Goronmur lake, Tso Moriri lake, ये कहाँ पे है? तो आपके सिक्किम के आसपास जहाँ आपके कंचनजंगा है, जेमू ग्लेशियर, ये वहां से जेमू ग्लेशियर से रिवर निकलती है, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये इसकी डायरेक्शंस है बहने की, जो आपको यहाँ पर आकर के बांग्लादेश में प्रवेश करता है। और यहाँ पे बांग्लादेश में कहाँ से, ये ब्रह्मपुत्रा से मिलने के बाद बे ऑफ बंगाल में जाकर के उड़ेल देती है। आशा करते हैं चीजें क्लियर हो गई होंगी। Thank you for watching the Hindu editorial analysis by PURA ACADEMY. जय हिंद, जय भारत।